Hello friends, welcome back to my YouTube channel. Penile enlargement या पेनिस का साइज़ बढ़ाने में बहुत सारे तरीके हैं। पिछला वीडियो हमने शेयर किया था कि हमने किस तरह पेनाइल इम्प्लांट, जिन मरीजों को इरेक्टाइल डिसफंक्शन है उन मरीजों में पेनाइल इम्प्लांट से साइज़ इंक्रीज़ किया था। आज का वीडियो मैं आपको दिखाऊंगा किस तरह से किसी मरीज़ में जिसमें छोटा पेनिस है, तीन ढाई इंच का पेनिस है, जिसका साइज़ भी कम है, उस पेशेंट में हमने सर्जरी करके Ligament Release और फैट ग्राफ्टिंग। Ligament Release मतलब कि जो अंदर जितना पेनिस अंदर है उतना बाहर है। दिखाएंगे आपको किस तरह कितना डेढ़ से दो इंच पेनिस बॉडी के अंदर होता है। Ligament Release करके पेनिस को बाहर निकालेंगे और साथ में उसके अंदर जो उसका पेट का फैट है उसको एमल्सीफाई करके Nano Fat को हम पेनिस में लगाएंगे। पेनिस की इंच को हम मतलब डेढ़ से दो इंच तक बढ़ा सकते हैं और मोटाई भी एक से डेढ़ इंच तक बढ़ा सकते हैं।
तो फ्रेंड्स, आज मैं आपको दिखाऊंगा कि किस तरह इस यंग पेशेंट की लेंथ और गर्थ हमने बढ़ाई है। लेंथ जितनी कम है उतनी हम थोड़ी ज़्यादा बढ़ा सकते हैं, पर सर्जरी के बाद नॉर्मली लेंथ को अराउंड 50% तक इंक्रीज़ कर सकते हैं। इसमें हम इस पेनिस की जो flaccid है, मतलब बैठे में उसकी लेंथ नाप रहे हैं। खींचने के बाद भी इस पेशेंट की जो पेनिस की लेंथ है वो अराउंड ऑलमोस्ट 2.75 इंच है। और अब इस पेशेंट में सर्जरी करके हम इसकी लेंथ को ऑलमोस्ट साढ़े चार, मतलब ऑलमोस्ट 1.25, 50% तक इंक्रीज़ करेंगे। ये पहला स्टेप है VY plasty. आप देखेंगे इंसिजन, मैं आपको पूरी सर्जरी दिखाऊंगा, पर यही लिगामेंट की हम बात कर रहे थे अपने प्रीवियस वीडियोस में। ये लिगामेंट है जो पेनिस को बोन से होल्ड करती है और इसी लिगामेंट को हम जब एक्सरसाइज करेंगे तो पेनिस जो बॉडी में होल्ड करता है तो हमें ऑलमोस्ट आधा से पौना इंच तो ये लिगामेंट काटने से मिल जाएगा, जो Dorsal Penile Ligament है इसको काटने से मिल जाएगा, और आधा सा पौना इंच जो हम पेनिस को अंदर से बाहर निकालेंगे। तो यहाँ आप देखेंगे कि जो मैं बोलता हूँ पॉइंट कि जितना पेनिस बाहर है उतना ही पेनिस पेशेंट के अंदर भी होता है। तो ये आप देखेंगे अगर बाहर पेशेंट का ढाई इंच पेनिस है तो ऑलमोस्ट ढाई से तीन इंच पेनिस उसका बॉडी के अंदर भी है। यहाँ पर हमने उसका Ligament Release कर दिया है और VY plasty होने वाली है। तो देखेंगे कि जो बॉडी के बाहर है, जो पहले जो पेशेंट का पेनिस ऑलमोस्ट, अ, सिर्फ ढाई इंच बाहर था, वो ऑलमोस्ट जो है फाइव इंचेस तक हमने उसको खींच के कर दिया है। अब इशू ये है कि ये पाँच इंच रहेगा नहीं, ऑब्वियसली जब बंद करेंगे तो ये फिर से बॉडी उसको अंदर खींचेगी। तो हम मरीज़ों को सर्जरी के बाद पेनाइल ट्रैक्शन छः से नौ महीने कंटिन्यू करने के लिए बोलते हैं, ताकि धीरे धीरे जो हमने ओटी के ड्यूरिंग उसकी जो लेंथ बनाई है वो लेंथ ओटी के बाद भी उसको मिले और लंबे टाइम के लिए उसको लेंथ अच्छी मिले।
अब यहाँ पर मैं थोड़ा सा और लिगामेंट को एक्सरसाइज करूँगा। अब एक बार हमारा जो लेंथ निकल गया तो लेंथ निकलने के बाद जो इस पेनिस की मोटाई है उसको बढ़ाने के लिए हमारे पास तीन या चार तरीके होते हैं। इस पेशेंट में हमने Nano Fat लिया है, तो ये हम जो हमारे प्लास्टिक सर्जन कोलीग हैं जो हमारे साथ काम करते हैं वो पेशेंट का फ़ैट निकाला है और उस फ़ैट को हमने फ़िल्टर करके यहाँ आप देखेंगे किस तरह मैं इस फ़ैट को इस पेशेंट के पेनिस के अंदर भर रहा हूँ। तो ये Nano Fat है, ये हाई क्वालिटी फ़ैट है। इस हाई क्वालिटी को फ़ैट को पेनिस में भरने से पेनिस के अंदर काफ़ी अच्छी मोटाई भी आ जाती है और काफ़ी अच्छी जो गर्थ है वो आ जाती है। और क्योंकि ये Nano Fat है तो Nano Fat का एडवांटेज ये होता है कि इसके अंदर गर्थ काफ़ी सालों तक मेंटेन रहती है और जहाँ पुराने फैट ग्राफ्टिंग की प्रॉब्लम रहती है कि साल डेढ़ साल में फ़ैट निकल जाता है, इस Nano Fat के अंदर जो फ़ैट है वो नॉर्मली दो से तीन साल तक रहता है। तो यहाँ आप देखेंगे कि हमने इसको बंद कर दिया है, ये टाके अपने आप निकल जाएंगे। स्टार्टिंग की वीडियो से फोटो से कंपेयर कर लेना, हमारे को लेंथ और गर्थ दोनों में अच्छा इंक्रीज।